बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बना रहे हैं रेवड़ी। ये बनाएंगे हम गुड़ से, बहुत क्रंची, बहुत मज़े की। तो हम बताते हैं कैसे बनाते हैं। 250 ग्राम साफ़ सुथरे तिल, 250 ग्राम गुड़। तिल को हम हल्की आंच में रोस्ट करेंगे, कलर तेज़ नहीं करेंगे और इतनी आंच में हमें रोस्ट करना है। थोड़ी सी देर में या चंद सेकंड में रोस्ट हो जाते हैं ये। तो ये रोस्ट हो चुके हैं और अब हम गुड़ को मेल्ट करेंगे। हल्की आंच में करेंगे, थोड़ा सा पानी, इससे ज़्यादा नहीं। तो थोड़ी देर लगती है गुड़ मेल्ट होने में। आप चाहे तो टुकड़े भी कर सकते हैं गुड़ के। बहुत हल्की आंच में हम मेल्ट करेंगे। तो ये देखिए मेल्ट हो चुका है। मेल्ट करने के बाद हमने थोड़ी देर और पकाया है इसे और थोड़ी देर पकाने के बाद हम इसे चेक करेंगे। ठंडे पानी में थोड़ा सा डाल देंगे और इसे चंद सेकंड के लिए छोड़ देंगे। तो इसमें से एक क्रंच की आवाज़ आनी चाहिए। क्रंच की आवाज़ आई आएगी तो ये परफेक्ट है। ऐसे आवाज़ आनी चाहिए, इसमें से बजना चाहिए। ये ये बज रही है ये, तो ये बिल्कुल परफेक्ट है। और थोड़ा सा हम मीठा सोडा डाल देंगे, दो चुटकी। फटाफट हिलाएंगे और चूल्हा बंद कर देंगे। और फिर इसके बाद डाल रहे हैं हम तिल। मीठा सोडा हमने इसलिए डाला है, इससे ये ठोस ठोस नहीं बनेगी, एक खाने में आपको मज़ा आएगा। तो आपको बहुत मज़े की लगेगी खाने में। तो ये तिल डाल दिए हैं हमने, चूल्हा बंद है, फटाफट हिलाएंगे। तिल डालने के बाद हमें बहुत फुर्ती से काम करना है, चूल्हा बंद करके तो हमें बहुत फुर्ती दिखानी है। इसके बाद हम एक टेबल स्पून घी डाल देंगे या मक्खन और इसे थोड़ा सा और हिला लेंगे और फिर थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करेंगे, हम तो फ़ौरन ही बना रहे हैं, इसे बिल्कुल भी ठंडा नहीं किया। आप थोड़ा सा कर लीजिए और जैसा शेप आपको पसंद है आप बना लीजिए और तिल में भी करते जाइए। तो हम छोटी छोटी गोलियां भी बना रहे हैं साथ में। देखिए ऐसे हम बनाएंगे, जितनी बड़ी आपको पसंद है आप रेवड़ी बना सकते हैं। और छोटी छोटी हम इसकी गोलियां भी तोड़ेंगे, आपको दिखाएंगे वो भी। आपका ये रखे रखे ठंडा हो जाए बनाते बनाते, हल्की आंच में आप गर्म कर लीजिए कर लीजिए और फिर बनाइएगा। तो देखिए ऐसे हम इसकी छोटी छोटी गोलियां बना रहे हैं। आप ये बनाइएगा ज़रूर, छोटी छोटी गोलियां, ये भी बहुत मज़े की लगती हैं खाने में। तो इस तरह हम बनाएंगे सारी। पहले आपको थोड़ी सी बना के दिखाते हैं। देखिए ऐसी गोलियां बना लेंगे और इसके बाद हम फिर बाकी बना लेते हैं। तो ये देखिए कितनी क्रंची बनी है, ऐसी आवाज़ आनी चाहिए। हमारी रेवड़ी बन के तैयार है और जो बाकी बचा है हम उसके बनाएंगे लड्डू। लड्डू भी ऐसे ही बन जाते हैं, फटाफट हम बनाएंगे, इसमें शेप देंगे। बहुत मज़े की हमारी रेवड़ी बन के तैयार है। मुझे उम्मीद है ये रेसिपी पसंद आएगी आपको। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। आपसे ज़्यादा चाहते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।